Hello students. Hello students, I am Gurvinder Kaur, faculty at Abhimanyu IAS. A very warm welcome all of you in this session. And student, आप जुड़ रहे हैं इंडिया के number one institute Abhimanyu IAS से और फास्टेस्ट ग्रोइंग यूट्यूब चैनल है स्टूडेंट ये, जहाँ पे आईएएस एंड पीसीएस के लिए स्टूडेंट्स को फ्री ऑफ कॉस्ट यहाँ पे guidance, mentorship and topic wise जो है वो प्रिपरेशन करवाई जाती है। तो स्टूडेंट आज हम यहाँ पे PCS Exam 2024 के लिए डिस्कस करेंगे student PYQ for mains examination. Previous year prelims के जो हमारे टेस्ट हैं वो ऑलरेडी डन है, हमारे पेपर जो है वो हमारे ऑलरेडी डन हो चुके हैं, ठीक है। और स्टूडेंट का बहुत अच्छा रिस्पांस रहा और अब हम करेंगे एक एक करके हमारा मेंस का, ठीक है। ऑलरेडी स्टूडेंट्स का बहुत अच्छा रिस्पांस रहा प्रीलिम्स के जो हमारे एमसीक्यू थे, एंड I hope कि ये वाले सेशंस भी आपको बहुत ज़्यादा हेल्प कर रहे होंगे for your PCS mains examination. Student, one thing you should remember that जितना इंपॉर्टेंट आपका प्रीलिम्स है उतना ही इंपॉर्टेंट आपका मेंस है। ऐसा नहीं होना चाहिए कि प्रीलिम्स क्वालिफाई हो गया है बट अभी मेंस का कुछ अता पता नहीं है, ना उसके पी वाई क्यू देखे, ना प्रैक्टिस की, कुछ नहीं किया। अगर ऐसा है स्टूडेंट तो आप एक बहुत बड़े इल्यूजन में हैं, क्योंकि आपने एक कंप्लीट प्रिपरेशन नहीं की है, सिर्फ आपने प्रीलिम्स क्लियर कर लिया है और उसके बाद आपको लगता है ऐसा कि मैं तो आई पीसीएस ऑफिसर बन ही जाऊंगा, then you are definitely wrong, ठीक है। वाई? Because जो कॉम्पिटिटर्स हैं आपके असली कॉम्पिटिटर्स, जो सीरियस कैंडिडेट्स होते हैं, वो ऐसी मिस्टेक कभी नहीं करते, ठीक है, silly mistake. And they know that mains examination is much much important and it should be prepare before your prelims, ठीक है, सो that बाद में जाकर अगर टाइम पीरियड बहुत ही कम होता है, जैसे कि प्रीलिम्स और मेंस में हार्डली आपको टू मंथ का टाइम मिलता है और कई बार तो वो भी नहीं मिलता है, then यहाँ पे एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम आती है कि स्टूडेंट की प्रैक्टिस नहीं हो रखी होती, आता बहुत कुछ है, ठीक है, अभी उसको 200 वर्ड में लिमिट करके कैसे लिखना है, क्या लिखना है, किस तरीके से लिखना है, उसका क्या वे है, स्टूडेंट्स को कुछ आइडिया नहीं है। उनको लगता है जैसे पहले हमने अपने ग्रेजुएशन में पेपर लिखे हैं वैसे ये पेपर भी लिख देंगे, बट ऐसा नहीं है स्टूडेंट्स, ये ग्रेजुएशन के पेपर नहीं है, आप बिलीव कीजिए, ठीक है। This is a competitive exam, यहाँ वहाँ पे आपको सिर्फ पासिंग मार्क्स लेने हैं, आपको परसेंटेज लेनी है, किसी के साथ आपको फाइट नहीं करनी। यहाँ पे आपको फाइट करके अपनी सीट सिक्योर करनी है students. So that's why students prelims as well as mains both are equal important, ठीक है। ये बात क्लियर है आपको? तो ये बात अगर आपको क्लियर है तो मूव करते हैं स्टूडेंट हमारे आज के पेपर पे। कल स्टूडेंट हमने पेपर वन डिस्कस किया था और आज हम डिस्कस करेंगे स्टूडेंट पेपर नंबर टू, मेंस की जीएस पेपर टू डिस्कस करेंगे यहाँ पे हम, ठीक है, जीएस पेपर टू।
सिलेबस ऑलरेडी आप सबको पता है कि क्या सिलेबस रहने वाला है हमारा, ठीक है। सो सीधा डाइव करते हैं स्टूडेंट हमारे क्वेश्चन उसके ऊपर, क्वेश्चन पेपर के ऊपर, ठीक है। Okay, and you also know कि नोटिफिकेशन कभी भी आउट हो सकती है for the punjab civil services, ठीक है। तो डिस्कस करते हैं स्टूडेंट हमारा आज का paper, that is previous year question paper number 2, ठीक है। इसको समझते हैं स्टूडेंट। तो आप प्लीज़ मुझे 1 सेकंड का एक टाइम दीजिए, मैं पीडीएफ यहाँ पे, अ, आपको शो करती हूँ, ठीक है। Wait for 1 second. Okay okay student, तो पेपर आपके सामने है स्टूडेंट, पेपर नंबर 2 2018 का। टोटल जो यहाँ पे नंबर चाहिए आपको, दैट इज मैक्सिमम मार्क्स कितने हैं, 250 का पेपर है स्टूडेंट। नंबर ऑफ क्वेश्चन कितने हैं, उतने ही है, 15 नंबर क्वेश्चन है स्टूडेंट आपके, 15 क्वेश्चन है। तो क्वेश्चन यहाँ पे डिस्कस करने शुरू करते हैं। तो पहला ही क्वेश्चन जो है वो गवर्नेंस पे है, ठीक है। इसका मतलब यहाँ पे जो पोर्शन कवर होने वाला है वो हमारा कवर होने वाला है स्टूडेंट पॉलिटी, पॉलिटी का ही पार्ट है हमारा गवर्नेंस, ठीक है। ओके, तो सबसे पहले हमारा गवर्नेंस पे ही क्वेश्चन है स्टूडेंट, पढ़ते हैं क्वेश्चन, काफ़ी ज़्यादा चैलेंजिंग क्वेश्चन हैं, ठीक है। ज़्यादा अपने आप के ऊपर आपको ये हो कि हम ये क्वेश्चन लिख ही लेंगे तो आप गलत भी हो सकते हैं स्टूडेंट, ठीक है। तो देखिए क्वेश्चन कहता है transparency and accountability are the key to success of good governance, build your case for और अगेंस्ट इट, ठीक है। ट्रांसपेरेंसी और अकाउंटेबिलिटी दोनों ही चीजें सक्सेसफुल हैं for the good governance. See here student, governance क्या है, सबसे पहले तो आप इस वर्ड को समझिए। गवर्नेंस क्या है भाई, आज तक गवर्नमेंट तो सुन रखा है, गवर्नेंस क्या है यहाँ पे। गवर्नेंस वर्ड ड्राइव हुआ है स्टूडेंट गवर्न से, गवर्न से। हाउ यू गवर्न मतलब कि आपने लॉ बनाया, गवर्नमेंट बनाती है लॉ स्टूडेंट। तीन हमारे डेमोक्रेसी के मेन पिलर हैं स्टूडेंट हमारे, एक है लेजिस्लेचर, लेजिस्लेचर, मेरी बात ध्यान से सुनिए स्टूडेंट, एक है एग्जीक्यूटिव, एक है हमारा जुडिशरी, और इन तीनों को बीच में जो सिंपल जो चीज है जो तीनों को कनेक्ट करके रखती है, that is our constitution.
तीनों ही चीज़ों को गवर्न करने के लिए हमने बनाया कॉन्स्टिट्यूशन। कौन किस तरीके से काम करेगा ये तीनों को गवर्न करता है हमारा कॉन्स्टिट्यूशन। कॉन्स्टिट्यूशन ऑर्डर देता है कि हाँ जी आपको इस तरीके से काम करना है। गवर्नमेंट जो है वो लॉ बनाती है स्टूडेंट, लेजिस्लेचर। लेजिस्लेचर में कौन बैठता है? गवर्नमेंट हमारी, यहाँ पे गवर्नमेंट आती है। गवर्नमेंट का मेन काम है लॉ बनाना, कंट्री के लिए अच्छे अच्छे लॉ बनाना जो कंट्री के लिए बेनिफिट हो। उन लॉ को इम्प्लीमेंट कौन करता है, एग्जीक्यूट कौन करता है? हमारा एग्जीक्यूटिव, मतलब कि आईएएस, पीसीएस ऑफिसर्स, ब्यूरोक्रेट्स। और ब्यूरोक्रेट्स का मेन यहाँ पे रोल आता है गवर्न का, गवर्नेंस का, और उनको चेक करता है टाइम टू टाइम हमारी जुडिशरी। जुडिशरी का काम है चेक करना कि भाई जो लॉ बना वो सही बना और वो सही तरीके से इम्प्लीमेंट हुआ। ये दोनों काम करता है हमारा जुडिशरी। ये बात क्लियर हुई? इस क्वेश्चन में उसी चीज का डिमांड है। क्या था? ट्रांसपेरेंसी एंड अकाउंटेबिलिटी दोनों चीजें हमारी गुड गवर्नेंस की निशानी है। कैसे? अकाउंटेबिलिटी, अकाउंटेबिलिटी मतलब कि जो भी आप काम कर रहे हैं उसके लिए आप जिम्मेदार हैं। आप एक पीसीएस ऑफिसर हैं, अगर आपने कोई डॉक्यूमेंट साइन किया है, आपने किसी को परमिट किया है, आपने, आपने कोई चीज़ अपने डिस्ट्रिक्ट में अलाउ की है, then you are slowly solely only and only you are responsible, you are accountable. ऐसा नहीं होना चाहिए कि आपने ऑर्डर दे दिया कि हाँ जी आज 144 लगा दीजिए, ठीक है, और फिर उससे बहुत बड़ा नुकसान हो गया और फिर आप कहो कि I am not the accountable person, मेरी कोई गलती नहीं, रायोट्स हो गए, मेरी कोई गलती नहीं, right? You are the authority, ठीक है, and you are accountable for it. ये बात क्लियर हुई आपको? तो स्टूडेंट अकाउंटेबिलिटी जो है ना स्टूडेंट, वो बहुत ही ज़्यादा यहाँ पे एक you know एक ऐसा वर्ड है स्टूडेंट जो बहुत ज़्यादा पीसीएस और आईएएस की लाइफ को बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट करता है। अगर आपको सही तरीके से गवर्न करना है according to rules and regulations जो भी गवर्नमेंट ने बनाए हैं, उसके लिए गवर्नेंस के अंदर आपकी अकाउंटेबिलिटी जो है वो बहुत ही ज़्यादा मैटर करती है। सेकेंड यहाँ पे वर्ड है ट्रांसपेरेंसी। ट्रांसपेरेंसी का मतलब कि हर काम जो भी होना चाहिए वो ट्रांसपेरेंट होना चाहिए, उसमें घपला नहीं होना चाहिए।
पता है ना, जैसे कि पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन एंड अब पीडीएस सिस्टम क्या है? पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सर्विस है, लोगों को थोड़े दामों पे राशन बांटा जाता है। बट आपने बहुत बार देखा होगा कि कहीं पे राशन सही नहीं मिल रहा है, कहीं पे टाइम पे नहीं पहुंचा, कहीं बार कम मिल गया, कहीं बार मिला ही नहीं। तो बाद में पता चलता है कि वहाँ पे क्या हो रहा था, करप्शन हो रहा था, वो जो राशन था वो कहीं और जा रहा था। उसके लिए जिम्मेदार कौन है? एडमिनिस्ट्रेशन, जो भी उसको क्या कर रहे, गवर्न कर रहे, है ना, यस और नो। तो स्टूडेंट ऐसा नहीं होना चाहिए, हर एक काम का क्या होना चाहिए, ट्रांसपेरेंसी होनी चाहिए, कब कहाँ क्यों क्या हुआ, किस तरीके से हुआ, हर चीज़ जो है वो ऑन द रिकॉर्ड होनी चाहिए। किसी को लैंड अलॉट हुई है तो वो बिल्कुल ट्रांसपेरेंट होनी चाहिए, ऐसा नहीं होना चाहिए कि उसके अंदर मिनिस्टर का कोटा है वो आपको दस दिन बाद पता चलता है। तो ट्रांसपेरेंसी होना बहुत इंपॉर्टेंट है और इसके लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले, प्ले कौन करता है? ऑनलाइन। ठीक है, हर एक रिकॉर्ड, अब आप देखते हो ना, हर एक रिकॉर्ड जो है वो ऑनलाइन चढ़ता है, डेटा है चाहे कुछ भी है वो ऑनलाइन पोर्टल के ऊपर चढ़ते हैं। क्यों? सो दैट एक ट्रांसपेरेंसी बनी रहे, ठीक है, घपलेबाजी ना हो। तो दोनों ही चीजें जो है वो हमारी गुड गवर्नेंस के लिए बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट हैं, ट्रांसपेरेंसी भी और अकाउंटेबिलिटी भी। आगे चलते हैं, अगले क्वेश्चन पे आते हैं। कहता है corruption in public life is a great challenge for the Indian democracy and you know very well. Trans corruption जो है वो कितना ज़्यादा खतरनाक चीज़ है किसी भी कंट्री की डेवलपमेंट के लिए, ठीक है, उस पर आपको लिखना है करप्शन के ऊपर। इसमें स्टूडेंट आप बहुत सारे केस स्टडीज लिख सकते हैं, बहुत सारे, आप बहुत सारे एग्जाम्पल देख सकते हैं, जैसे कि कितने सारे एग्जाम्पल है करप्शन के, अगस्ता ऑफर, ठीक है, जो आपकी डील्स हुई थी, ठीक है, बहुत सारे पनामा पेपर लीक हो जाते हैं कई बार आपने देखा होगा, ठीक है, मतलब बहुत सारा डेटा है एडमिनिस्ट्रेशन का, ठीक है, हर बार उनकी रिपोर्ट्स आती हैं अलग अलग करप्शन के मामले में इंडिया में क्या कुछ हो रहा है, करप्शन के कितने मामले दर्ज हुए, ठीक है, क्या क्या इनके अंदर लूप होल्स है, क्यों हो रहा है करप्शन, उन सब के बारे में आप यहाँ पे डिटेल फॉर्म में यहाँ पे क्वेश्चन को आप एड्रेस कर सकते हैं। फिर नेक्स्ट है हमारा identify the major hindrance in the functioning of parliamentary democracy, है ना। आप देखिए डेमोक्रेसी हमारी पार्लियामेंट में क्या चलता रहता है, कभी गवर्नमेंट गिर जाती है, कभी अनस्टेबल हो जाती है, कभी लॉ पास नहीं होता, ठीक है, कभी वो किसी कमेटी के पास चला जाता है, कभी बार बिना डिस्कशन के लॉ जो है वो पास हो जाता है, है ना, बहुत सारी हिंड्रेंस। नेक्स्ट है critical examine the role of NGO, ठीक है, नॉन गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशंस, ठीक है, क्या रोल है इनका, कहता है सोसाइटी की डेवलपमेंट में बहुत रोल है स्टूडेंट।
जो सर्विंग करने का जो मेन तरीका है, सर्व करने का जो पर्पोज होता है, वहाँ पे एनजीओज और हमारी सिविल सोसाइटीज़ बहुत अच्छा रोल प्ले करती हैं। करती है कि नहीं करती? कहीं भी डिजास्टर आता है, देखो पूरे आसपास के एरियाज में घूम घूम कर वो अफेक्टेड पीपल्स के लिए क्लोथ्स अरेंज करती हैं, फाइनेंशियल फंड्स रेज करती हैं, है ना, फिर उनको हेल्प पहुंचाई जाती है। आगे देखिए, नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट क्या है हमारा, नेक्स्ट देखिए जरूर। नेक्स्ट कहता है, कहता है discuss the benefits of, discuss the benefits of benefits and challenges go with the simultaneous election to Lok Sabha and state assembly. जब साइमल्टेनियस इलेक्शंस नहीं होते लोकसभा और स्टेट असेंबली, जैसे कि अब, अब आप देखिए साइमल्टेनियसली इलेक्शंस होंगे किसके, हमारे हरियाणा के, ठीक है, एक दूसरे के साथ साथ ही है इलेक्शन, मतलब थोड़े थोड़े टाइम बाद ही है, I think थोड़ा टाइम तो सच है, सॉरी, साइमल्टेनियस इलेक्शंस होते हैं, मतलब कि लोकसभा और स्टेट के सारों के इलेक्शन जो हैं वो क्या हो यहाँ पे साइमल्टेनियसली, मतलब एक तरफ स्टेट के इलेक्शन हो जाए और एक तरफ लोकसभा के हो जाए। कहता उसके यहाँ पे आपको डिसएडवांटेज बताने हैं, बेनिफिट्स भी बताने हैं और डिसएडवांटेज भी बताने हैं, ठीक है, ओके, ठीक है जी। इसी तरीके स्टूडेंट सोशल ऑडिट पे होते हैं ना, सोशल ऑडिट, ठीक है, promote the accountability and transparency. Next है हमारा discuss the recent challenges before election commission. अभी भी देखो इलेक्शन कमीशन बहुत न्यूज में है, ये क्वेश्चन रिपीट हो सकता है आपका। नेक्स्ट है comment on direct cash transfer for the welfare scheme. Direct cash transfer करती है ना आजकल गवर्नमेंट, बिल्कुल करती है, उस पर क्वेश्चन है, ठीक है। ये सारे क्वेश्चन आप आराम से कर सकते हो स्टूडेंट, ठीक है। देखो यहाँ पे indicate the challenges of economic policy after 2014 initiative taken by government. फिर कहता है the propose India Japan Asia Africa corridor के बारे में यहाँ पे बात की है, ठीक है। अच्छा, इंटरनेशनल रिलेशन का ये क्वेश्चन है स्टूडेंट, इंटरनेशनल रिलेशन का ये क्वेश्चन है स्टूडेंट, ये वाला, तो ये जो क्वेश्चन है student that is international relation. आपको भी पता है कॉर्डियल रिलेशंस हैं हमारे किसके साथ, जापान और इंडिया के साथ, दोनों मिलके एक कॉरिडोर बनाना चाहते हैं, कहाँ पे, अफ्रीका के अंदर, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, कहता what could be the ramification of the failure of Iran nuclear deal on India's interest. फिर से सैंक्शंस लग जाएँगे, ठीक है। और ईरान आपको पता है बहुत बड़ा लार्जेस्ट एक्सपोर्टर है स्टूडेंट, किसका, नेचुरल ऑयल का, नेचुरल सॉरी गैस का। And India energy deficiency country है student, so that's why student that is very important कि ईरान के के ऊपर सैंक्शंस ना लगे और हम उनसे आराम से हमारा नेचुरल ऑयल गैस वगैरह हम परचेज करते रहे।
ठीक है, बहुत ही अच्छी नेबरिंग कंट्री है, नेबरिंग कंट्री तो नहीं, मतलब एक कंट्री छोड़ के है। Okay, what could be the, अच्छा नेक्स्ट है reorganisation of security council of UN is a need of our. पता है आपको सिर्फ पाँच ही उसके अंदर मेंबर्स हैं, बट हाँ अब इक्वेशंस चेंज हो गई हैं, वर्ल्ड जो पोलैरिटी है वो चेंज हो गई है, तो यहाँ पे इसको भी चेंज करने की ज़रूरत है स्टूडेंट्स। फिर ये करतारपुर साहिब कॉरिडोर की यहाँ पे बात करता है, कहता है किस तरीके से ये टेंशन को कम करेगा इंडो पाक के अंदर, है ना, पाकिस्तान के साथ टेंशन कैसे कम होंगी, तो बिल्कुल होंगी हमारी स्टूडेंट्स, अगर लोगों के अंदर एक सिंपैथी रहेगी, लोगों का आपस में मिलना जुलना होगा स्टूडेंट्स, तो बहुत ज़्यादा क्या होगा, आपको बेनिफिट होगा, डेफिनेटली होगा। नेक्स्ट है, कहता है India is neither signatory of 1951 U, United Nation refugee convention nor its 1907 protocol. Evaluate कीजिए India stance on the Rohingya refugees. आपको भी पता है रोहिंग्या कौन थे, रिफ्यूजीज आ रहे हैं कहाँ से, म्यांमार से। रोहिंग्या जो है वहां से माइग्रेशन हो रहा है वहां पे टुवार्ड्स इंडिया एंड बांग्लादेश। क्यों हो रहा है स्टूडेंट? क्योंकि वहां पे कू हो चुका है, मतलब कि मिलिट्री रूल आ चुका है, और वो रोहिंग्यास को क्या कर रहे हैं, कंट्री से आउट कर रहे हैं। यस और नो, ये बात समझ में आई आपको? ठीक है स्टूडेंट, तो देखिए स्टूडेंट बहुत इजी है, बट आपको लिखना पड़ेगा स्टूडेंट, प्रैक्टिस करनी पड़ेगी। ओके ठीक है जी, ओके ओके। तो स्टूडेंट हम यहाँ पे सेशन को करते हैं ओवर, ठीक है जी, एंड आई होप कि आपको ये बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल रहेगा, ठीक है, for your preparation, for your mains preparation specially, ठीक है जी, ओके ओके। इसी के साथ स्टूडेंट हमारा न्यू बैच स्टार्ट हो चुका है for the punjab civil services। आप ज्वाइन कीजिए बैच, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। Thank you, have a nice day.